सो हेलो गाइस मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ बहुत ही सस्तो दामों में electronic component जो के मुझे बहुत ही सस्ते मिले है और इसकी price एकदम cheap है और मैं एक एक product की price भी बताऊंगा जो के बहुत ही सस्ती है सबसे पहले मैं 9V की battery को निकालता हूँ और उसके साथ एक cap भी आया है जो के मुझे मिला है 22 रुपे में और गाइस ये battery fully charge है और गाइस इसके बाद है gear motor जो के RC car बनाने में काम में आती है और इसका price 49 रुपे है और ये एकदम अच्छी condition में हमारे पास आई है गाइस और इसके बाद है mini propeller और DC motor के gear और गाइस मैंने gear के 5 पीस मंगाए है और propeller के 2 पीस जो के मुझे पड़े है शिर्फ 12 रुपे के अंदर और गाइस ये propeller छोटी drone motor के है जो के बहुत ही अच्छे condition में हमारे पास आई हुए और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया तो जरूर subscribe कर दो क्योंके हमारे चैनल अभी बहुत ही down चर रहा है और गाइस इसके बाद है दो टाइप के switch जो के एक है on off और कम ज्यादा power करने का और ये है तीन mini switch जो के मुझे सिर्फ 9 रुपे के अंदर मिले है और गाइस इसकी condition भी बहुत ही बढ़िया है और गाइस मैं इसे बहुत ही सारे project में use करूँगा जो के बहुत ही useful है और भाई इसके बाद है LED light जो के नीले और हरे रंके है और ये 9 रुपे में 5 पीस मुझे पड़े तो मैंने इसे सपेद हरा और नीले रंके LED light मंगाए है 5-5 पीस और गाइस इसके बाद gear motor के टायर है जो के गलती से order हो गया था इसके बाद गाइस एक laser light और सफेद रंके LED light है और गाइस ये 12 रुपे में मुझे 5 पीस मिले है जो के white रंके LED light है और गाइस ये laser light मुझे 29 रुपे में एक मिली है जो के बहुती बढ़िया condition में और मैं इसे कई project में यूज करने वाला हूँ और गाइस इसके बाद एक speed controller जो के मुझे मिला है 16 रुपे में और इसके साथ एक capacitor भी है और इसकी quality एकदम मस्त है जो के हम इसे बहुती सारे experiment यूज करने वाले है और इसका इस्तेमाल हम बहुती सारे अच्छे project में भी कर सकते और गाइस इसके बाद है male to male wire जो के बहुती high quality के है और इसके मैंने 5 पीस मंगा है जो के मुझे 25 रुपे के अंदर मिले और इसकी quality बहुती बढ़िया है और हम इसे use करेंगे और गाइस यह है 2.2K के resistant जो के मुझे मिले 9 रुपे के 10 पीस और चलिए इसे भी फार के देखते है और यह देखते है इसकी quality कितनी अच्छी है हम इसे आगे भी कई experiment में use करने वाले है जो के बहुती अच्छा होगा हमारे लिए इसकी मदद से हम छोटी LED light को 9 वाल्ट की बैटरी से जला सकते है इसके बाद यह है पिंक रंग की LED light जो के 5 वाल्ट की है और हम इसे 9 वाल्ट की बैटरी से भी चला सकते है जो के बहुती easy है हम इसे experiment में और background के लिए use कर सकते है तो मैं इसे अभी इस LED को जला के दिखाऊंगा और भई हमारे LED light बहुती अच्छी तरीकी से गुलू हो रही है जैसे कि आप YouTube में देखी तकते हो और हम इसे आगे भी use करेंगे और भई इसी तरीके के मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे वीडियो के लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो